दोस्तों, छोटा ही सही लेकिन काफ़ी खूबसूरती अंदाज से जयगांव का बिबारी छठ पूजा घाट का निर्माण हो रहा है और उसका दृश्य दिखाने के लिए इस समय हम लोग पहुँचे हैं तुरसा नदी किनारे बिबारी का छठ पूजा घाट का दृश्य दिखाने के लिए। और आप सभी को दिखाना चाहेंगे दोस्तों कि करीबन करीबन 50 घाट केवल तैयार हो रहा है, लेकिन जो खूबसूरती के साथ इस घाट को बनाया जा रहा है वो सच में सच में अद्भुत है। और यहाँ पे खासकर व्यवस्था जो है, व्यवस्था अगर आप कहेंगे तो पूरी तरह से व्यवस्था देखने को मिल रहा है। यहाँ पे बगल में बगल में चेंजिंग रूम तैयार है। यहाँ पे एक नदी का धारा यहाँ से बह रहा है और काफ़ी काफ़ी सुंदर तरीके से आप देख सकते हैं तमाम झंडा लगाया गया है, लाइटिंग का व्यवस्था किया गया है और घाट भी काफ़ी बड़ा-बड़ा घाट देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं नदी भी काफ़ी स्वच्छ नदी यहाँ पे बह रहा है और काफ़ी बढ़िया से जो कमेटी है, बिबारी छठ पूजा का जो कमेटी है, कम मात्रा में यहाँ पे पूजा करने के लिए लोग आएंगे, लेकिन व्यवस्था में कोई कमी देखा नहीं जा रहा है। आप देख सकते हैं। और ये भी हम आपको दिखाना चाहेंगे कि किस तरह से यहाँ पे लोग जब आएंगे, लोगों को आने का रास्ते को किस तरह से सजाया गया है, लिहाजा लाइटिंग लगाया गया है। उनको जो भी श्रद्धालु और जो भी भक्तगण आएंगे या जो भी लोग यहाँ पे देखने के लिए आएंगे, घूमने के लिए आएंगे, उनका स्वागत के लिए भी काफ़ी बढ़िया से यहाँ इंतजाम किया गया है। आगे हम लोग चलते हैं, आगे आपको दृश्य दिखाना चाहेंगे। उस सम, उस तरफ जो है कमेटी का पंडाल बना हुआ है और वहीं पे वहीं पे देवी देवताओं का जो प्रतिमा होगा, शायद सूर्य भगवान का प्रतिमा होगा, वहाँ पे स्थापित किया जाएगा। इस तरह का व्यवस्था है। हम लोग और भी जानकारी लेंगे जो यहाँ पे कमेटी मेंबर हैं, जो छठ पूजा कमेटी का, उनसे हम लोग जानकारी लेंगे। युवा वर्ग है जो कि यहाँ पे पूरी तरह से लगा हुआ है। आप देख सकते हैं तमाम युवा वर्ग है, नौजवान है जो कार्य में लगे हुए हैं। कोई भी बुजुर्ग यहाँ पे उस तरह का नहीं देखा जा रहा है। और हम लोग बात करते हैं, भैया इधर आइए। नमस्ते भैया, क्या क्या नाम है आपका?
नमस्कार, किशन सिंह।
अच्छा, ये बताइए इस बार का छठ पूजा का जो घाट आप लोग निर्माण कर रहे हैं, जो व्यवस्था आप लोग किए हैं, किस तरह का व्यवस्था है, क्या खास है, थोड़ा जानकारी दीजिए।
ये हम लोग व्यवस्था किए, छठ पूजा सब जो करते हैं, व्रत करते हैं, सबका घाट हम लोग कमेटी द्वारा सजा दे रहे हैं। सबका घाट सजा करके यहाँ पे अभी पेंडल का काम भी चल रहा है, घाट बन रहा है, बहुत घाट बन गया, हर पेंडल का काम हो गया, लाइटिंग का काम हो गया और फ्लावर का काम हो रहा है, मूर्ति का काम हो रहा है। हमारे जूनियर भाई लोग को भी लेके कर रहे हैं काम।
और हमारे ये छठ पूजा कमेटी में सभी साथ दे रहे हैं, बीबारी तुरसा टी गार्डन का हर आदमी उन लोग का साइड।
अच्छा, तो यहाँ पे यहाँ पे जो भी घाट सजावट भी आप लोग कमेटी के तरफ से ही कर रहे हैं।
हाँ जी, इसमें घाट हम लोग पूरा कमेटी की तरफ से हर घाट वाला को हम लोग सजा के दे रहे हैं।
जी। और यहाँ यहाँ पे जो व्यवस्था आप लोग कर रहे हैं, लागत तो लग रहा होगा, किस तरह से आप लोग व्यवस्था किए हैं?
ये हम लोग कुछ आपस में व्यवस्था किए और कुछ हम लोग का जेसीबी सब मिले, उन वहाँ से जेसीबी लेकर के पानी छोटा बना करके, छोटा इस बार पानी का मतलब नदी का कारण से छोटा धार बना करके पानी में हम लोग सब पूजा करने वाला को सुविधा करे है, बच्चा लोग का भी डर ना हो ताकि।
इस बार से इस बार जैसा देखा जा रहा है, प्रशासन के तरफ से भी ये कहा गया है कि मेन जो नदी है उसमें पूजा ना करके बगल में इस तरह का व्यवस्था किया जाए, छोटा मोटा इस तरह का किया जाए। अब बखूबी बढ़िया देखने को मिल रहा है।
जी, वो थोड़ा हम लोग का भी कहीं घटना का कारण से थोड़ा मन में डर हो करके कुछ भी प्रॉब्लम ना हो बोल के हम लोग पानी से थोड़ा दूर करके, पानी छोटा करके हम लोग थोड़ा दूर में ही घाट बनाए, सबके लिए घाट बना के इसलिए दूर में हम लोग अपने से कर दिए, क्योंकि पब्लिक को हेरेजमेंट ना हो ताकि अपना मर्जी से घाट बनाते हैं तो सामने बन जाए बोल के हम लोग थोड़ा दूर में ही किए।
जी जी। और कितना कितना घाट, कितना लोगों का घाट बन रहा है?
यहाँ चालीस घर होगा। हाँ, पैंतीस से चालीस।
चालीस घर होगा, पैंतीस से चालीस घर होगा, पचास से भी कम है।
जी, हम पचास से कम है।
लेकिन भी व्यवस्था जो है काफ़ी बढ़िया व्यवस्था देखने को मिल रहा है।
हाँ जी, हाँ जी, व्यवस्था किए है हम लोग का बहुत पहले से ये व्यवस्था चलता है और हम लोग दिन दिन और अच्छा कर रहे हैं, जितना सके और अच्छा करेंगे। हम लोग का भाई लोग भी सहयोग दे रहे हैं, भैया लोग सीनियर भी सहयोग दे रहे हैं, साथ दे रहे हैं, सब काम मिलजुल के कर रहे हैं।
और प्रशासन का जो मतलब गाइडलाइंस है उसको पूरी तरह से आप लोग पालन कर रहे हैं।
जी, प्रशासन का जो गाइडलाइन है, जो कल हमारा एसडीओ साहब, एसडीपीओ साहब आए थे, तो वहाँ का वो भी दिखा करके हम सिस्टम से, उनका सिस्टम से ही काम कर रहे हैं। हमारा जो जयगांव जेडीए चेयरमैन जो थे वहाँ भी आकर के उनको भी दिखा करके उसी हिसाब से काम कर रहे हैं।
अच्छा, तो देख सकते हैं, बता रहे हैं, क्या नाम बताएं आप?
किशन सिंह, छठ पूजा सेक्रेटरी।
अच्छा, किशन सिंह जी बता रहे हैं कि प्रशासन के देख रेख में ये पंडाल, ये यहाँ पे जितना भी जो छठ पूजा का घाट वगैरह सारा जो भी आप यहाँ पे देख रहे हैं, पूरी तरह से प्रशासन के देख रेख में हो रहा है। जेडीए चेयरमैन स्वयं यहाँ पे पहुँचे थे, एसडीपीओ सर स्वयं यहाँ पे पहुँचे थे और तमाम तमाम अधिकारीगण भी यहाँ पे दौरा कर रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि केवल इसी घाट पे आ रहे हैं, हर एक घाट पे जो प्रशासन के अधिकारीगण हैं पहुँच रहे हैं और ये ध्यान दे रहे हैं कि सरकार द्वारा जो निर्देश दिया गया है उसको पूरी तरह से पालन किया जाए। साउंड पॉल्यूशन के मद्देनज़र किस तरह से साउंड सिस्टम का उपयोग के ऊपर में रिस्ट्रिक्शन देखा जा रहा है, लाउड स्पीकर्स के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस देखा जा रहा है। पटाखों का का अगर कहा जाए तो ग्रीन क्रैकर्स केवल यूज़ करना है और साथ-साथ में जो मेन नदी है, मेन नदी से हट के पूजा करने के लिए कहा जा रहा है। मेन नदी एकदम धारा जो रहता है, उस धारा से बच के पूजा अर्चना करने की भी सुझाव प्रशासन द्वारा दिया जा रहा है। और पूरी तरह से तैयारी पूरी तरह से आप देख सकते हैं, लाइटें लग रही हैं, यहाँ पे स्टेज बन रहा है, उधर मंच बन के तैयार है। पूरी तरह से झंडा से यहाँ पे एक सुंदरता जो देखने को मिल रहा है दोस्तों, ये घाट का ये सुंदरता जो देखने को मिल रहा है, ये पूरी तरह से, पूरी तरह से कहा जाए तो यहाँ छठ पूजा कमेटी द्वारा ही, बिबारी छठ पूजा कमेटी द्वारा ही सारा व्यवस्था कर दिया जा रहा है। कोई भी, कोई भी भक्तगण को यहाँ पे आके अपने परिवार के लिए घाट के ऊपर काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। और इन जो युवा है, ये ये जो छोटे-छोटे बच्चे जो दिख रहे हैं, युवा जो दिख रहे हैं, यही युवा पीढ़ी है जो इस छठ पूजा घाट को निर्माण करने में, सजाने में और इसको तमाम व्यवस्था करने में अपना योगदान दे रही है। इनको सैल्यूट है। और जाते-जाते एक बार फिर से मैं कहना चाहूँगा कि प्रशासन द्वारा दिए गए सभी निर्देशों को सभी छठ पूजा कमेटी पालन करे, ये हम लोग उनसे अपील करना चाहेंगे। और साथ-साथ में जितने भी श्रद्धालु हैं, जितने भी भक्तगण हैं और जो भी लोग यहाँ पे घूमने के लिए भी आएंगे, छठी मैया का आशीर्वाद लेने के लिए आएंगे, उनको भी हम अपील करना चाहेंगे कि प्रशासन का गाइडलाइंस को फॉलो करें। पूजा भव्य रूप से मनाया जा रहा है और केवल देश में ही नहीं, देश विदेश पूरे दुनिया भर में आज छठ पूजा एक पर्व, महापर्व है और उसे धूमधाम से मनाया जाता है। और यही आशा के साथ, यही उम्मीद के साथ इस समय हम लोग इस छठ पूजा घाट से अलविदा लेंगे। यहाँ के और भी दृश्य आप सभी के समक्ष साझा करेंगे जब यहाँ पे पूजा अर्चना होगी। फिलहाल के लिए इस समय आप सभी से अलविदा लेना चाहेंगे। मैं विजय कुमार गुप्ता, कैमरामैन विकास लखोटिया के साथ, बिबारी छठ पूजा घाट से जय हिंद।